September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROTLOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस, ईश्वर का संदेश आपके लिए क्या है? जी हाँ, अपडेटेड रीडिंग मैं इसी टॉपिक पर कर रही हूँ, क्योंकि गाइस इंसानों पर भरोसा करने से अच्छा है कि हम ऊपर वाले पर भरोसा करें। उनके दिए हुए एडवाइस पर, उनके दिए हुए गाइडलाइंस पर अगर हम फॉलो करते हैं ना गाइस, तो हमारे जीवन में कुछ अच्छा होता है अगर हम उन रास्तों पर चलते हैं जो हमें बताया जाता है, है ना। तो इसी वजह से इस टॉपिक पर रीडिंग टाइम टू टाइम करना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप में जो है पॉजिटिविटी आए। खास तौर पर, अ, मैं रिलेशनशिप रीडिंग्स ही करती हूँ गाइस, है ना। और देखते हैं कि आज आपके रिलेशनशिप में, रिलेशनशिप को लेकर ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, ठीक है। आज की रीडिंग सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होने वाली है। आपकी एनर्जीज कैसी है, आपको कौन सी ब्लेसिंग्स मिलने वाली है ईश्वर की तरफ से, ईश्वर ने आपके लिए कौन से प्लान्स बना कर रखे हैं, आपके लिए क्या लिखा है आने वाले दिनों में, है ना। तो ये सारी चीज़ें आज के इस टॉपिक पर हम कवर करने की कोशिश करेंगे। और पाइल सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो आज आपको अपने नाम के लिए करना है, ठीक है। यानी कि आपके नाम का जो पहला अक्षर होता है, इनिशियल होता है, आपको उसे सेलेक्ट करना है गाइस, ठीक है। तो पाइल नंबर वन में अल्फ़ाबेट्स ए से लेकर एम तक मैंने रखा हुआ है। तो अगर आपका नाम का पहला अक्षर पाइल नंबर वन में है, ए से लेकर एम तक आता है, तो इसे आप सेलेक्ट कीजिए, वरना आप व्हाइट स्टोन सेलेक्ट कर सकते हो गाइस, ठीक है। चॉइस आपकी है बिल्कुल। और पाइल नंबर टू में मैंने रखा है एन से लेकर, अ, जेड तक। तो पाइल टू में अगर आपका अल्फ़ाबेट आ रहा है तो आप इसे सेलेक्ट कर सकते हो। और इसमें मैंने रखा है गाइस पिंक कलर का स्टोन, ठीक है। तो फटाफट से आप, अ, जि-, जिस हाल में भी हो, दर्द में हो, तकलीफ में हो, ओ-, ओवर थिंकिंग कर रहे हो, जो भी जैसे भी सिचुएशन में हो गाइस, फटाफट से आप पॉजिटिव हो जाइए, ठीक है। आपको क्या करना चाहिए लाइफ में, ठीक है, आपको आगे बढ़ने के लिए कौन सी गाइडेंस मिलेगी, आपको उसे फॉलो करना है गाइस, ठीक है, ताकि आपका जीवन जो है आसान हो जाए जीने के लिए। समझ गए ना गाइस। ईश्वर कभी आपका बुरा नहीं चाहते, है ना। वही एक ऐसे सच्चे हैं हमारी इस दुनिया में, है ना, जिस पर हम भरोसा कर सकते हैं। इंसान की तो फितरत होती है धोखा देने की, है ना। तो अच्छा है कि हम इंसानों पर भरोसा ना करें, ऊपर वाले पर भरोसा करें और खुद पर भरोसा करें, ठीक है गाइस। सो आई होप आपने पाइल सेलेक्ट कर ली है। स्टार्ट करेंगे नंबर वन की रीडिंग से। ए से लेकर एम तक जिन्होंने भी सेलेक्ट किया है, सबसे पहले एनर्जी ऑरेकल कार्ड से आपके एनर्जीज निकालेंगे गाइस कि आपकी एनर्जीज अभी कैसी है इस वक्त, ठीक है। ये देखते हैं, ये देखना ज़रूरी है। तो यहाँ से मैं दो कार्ड्स निकालूंगी।
एक्शन का कार्ड यहाँ पर पहला एनर्जी ऑरिकल कार्ड से आपके लिए निकल कर आया है। अब इन कार्ड्स का मतलब क्या है ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगी, ठीक है। सिक्स चक्रा आर्केंजल का निकल कर आया है आपका जो सेकंड एनर्जी ऑरिकल कार्ड से आपकी एनर्जी निकल कर आई है सिक्स चक्रा की, ठीक है। तो ये है दो कार्ड्स जो मैंने निकाले हैं एनर्जी ऑरिकल कार्ड से। चलिए अब यूनिवर्स की तरफ से भी निकालते हैं कुछ कार्ड्स। <clears throat> ईश्वर आपके बारे में क्या जानते हैं, उन्हें आपके बारे में क्या पता है, आपकी स्थिति कैसी है, कैसे सिचुएशन से आप गुजर रहे हो अपनी ज़िंदगी में, है ना, वो सारी चीज़ें देखनी है गाइस। यहाँ से मैं चार कार्ड्स निकालूंगी गाइस, ठीक है। वी आर द वर्ल्ड का कार्ड आ चुका है। पहला ही कार्ड जो है हमें यूनिवर्स की तरफ से बहुत खूबसूरत RELATIONSHIP को लेकर निकल कर आया है। ये एनर्जी आपके लिए we are the world number ten आया है। ओ माय गॉड, देखिए RELATIONSHIP की ही बात कर रही थी और हमें यहाँ पर आ, मिल चुका है सोलमेट का कनेक्शन, लवर्स का कार्ड, और देखिए दूसरा card we are the world. तो आप किसकी दुनिया हो और आपकी दुनिया कौन है, यहाँ पर आ गया लवर्स, है ना। तो कितना ब्यूटीफुल तरीके से जो है यूनिवर्स जानते हैं कि आपकी ज़िंदगी में किस चीज़ की कमी है, उन्हें पता है और वही फुलफिल जो है यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। ईश्वर का संदेश आपके लिए बहुत बेहतरीन है। ईश्वर ने बहुत अच्छी चीज़ें RELATIONSHIP में आपके लिए लिखी है गाइस। जो निकल कर आएगा मैं वही बताऊंगी। अगर किसी के लिए ज़्यादा कैरियर को लेकर ऑप्शंस निकल कर आएंगे तो मैं वो बताऊंगी। अब RELATIONSHIP को लेकर कार्ड निकलते हैं तो इसमें मैं ज़बरदस्ती कैरियर को, फ्यूचर को, फैमिली को तो डाल नहीं सकती ना गाइस, है ना। जो सही है वही बात मुझे आपको बतानी है। स्ट्रेस का कार्ड आया है। One more is totality. Oh my God, आप इस कार्ड को मैं अगर ऐसा कर दूं ना गाइस, तो ऊपर का जो आपका तीन कार्ड निकल कर आया है, देखिए आपका फ्यूचर कितना ब्राइट होने वाला है RELATIONSHIP में। अगर आप किसी से प्यार करते हो या आप किसी को, किसी का प्यार पाना चाहते हो या फिर आप चाहते हो कि कोई सच्चा प्यार लेकर आपकी तरफ आए, तो देखिए बहुत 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 पॉजिटिव प्लानिंग्स जो है ईश्वर ने आपके लिए ऑलरेडी कर रखा है। पाइल नंबर वन जिन्होंने भी सेलेक्ट किया है, ठीक है। तो चलिए पूरी रीडिंग मैं आपको बाद में बताऊंगी जब मैं निकाल लूंगी सारे के सारे कार्ड्स, है ना। ओ my गॉड गाइज, ये क्या हो गया भाई गाइज, देखिए यहाँ से भी लवर्स का ही कनेक्शन निकल कर आ गया है। तो डबल बिंगो वाली बात हो गई, डबल लॉटरी वाली बात हो गई। और आज की रीडिंग में देखिए यूनिवर्स की तरफ से भी वही, टैरोट से भी वही एनर्जी सेम निकल कर आई है। तो आप दोनों का बहुत ही स्पिरिचुअल कनेक्शन है, जिस इंसान से आप प्यार करते हो या जिसके साथ आप RELATIONSHIP में हो थे या फिर होना चाहते हो थे, ठीक है ना गाइस। तो देखिए बहुत ही कम लोगों को भले ही मैच हो ये रीडिंग, पर जिनको मैच होगी गाइस उनके लिए तो ये बहुत अच्छा साइन है कि आपका आने वाला जो वक्त है बहुत खूबसूरत होने वाला है गाइस। ये तो मेरी गारंटी है पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी ए से लेकर एम तक का पाइल सेलेक्ट किया है विथ वाइट स्टोन, है ना। ब्यूटीफुल प्रूफ हो गया, ये, ये प्रूफ हो गया कि आप सोलमेट के कनेक्शन में हो, ठीक है। डबल आया है और यहाँ पर हमें मिला है नाइट ऑफ सोर्ड्स। इस डेक से भी मैं चार ही कार्ड्स निकालूंगी गाइस, ठीक है। और फिर दूसरे डेक का इस्तेमाल करेंगे। और टावर यहाँ पर आया है, one more chariot. Wow guys, देखिए चैरियट आ गया निकलकर। और बॉटम ऑफ द डेक में आपकी एनर्जी यहाँ से निकल कर आई है हर्मिट के, ठीक है। तो इसे यहाँ पर रखते हैं और शायद यही एनर्जी को यहाँ पर निकलना था क्योंकि यहाँ पर हमें एक्शन का कार्ड निकल कर आया है, यानी कि देयर इज नो एक्शन, आपकी ज़िंदगी में कुछ भी एक्शन नहीं है अभी, है ना। एक्शन लेने की ज़रूरत है यहाँ पर आपको। चलिए यहाँ से भी मैं चार कार्ड्स निकालती हूँ गाइस।
सन का कार्ड आ गया। I don't know आज की रीडिंग में ये क्या हो रहा है, मतलब इतने ईश्वर के मैसेजेस में इतने ब्यूटीफुल पॉजिटिव कार्ड्स जो है निकल कर आए हैं गाइस। मैं बहुत ज़्यादा शॉक्ड हूँ। ये जो रीडिंग है ये एक्शन से भरा हुआ है, ये जो है प्यार से भरा हुआ है, ये जो है आ, आपके लिए मतलब ऐसी अच्छी प्लानिंग की है ना ईश्वर ने। मेरे पास कोई लफ्ज़ नहीं है बताने के लिए कि आने वाला दिन आपके लिए कितना अच्छा होने वाला है, कितना सक्सेसफुल होने वाला है। और देखिए फिर से मैजिशियन का कार्ड हमें मिल चुका है गाइस। ये दोनों ही सन और मैजिशियन दोनों ही बड़े कार्ड्स हैं। आज की रीडिंग में बहुत ही ज़्यादा मेजर अरकाना से कार्ड्स निकल कर आए हैं। जेमिनी तो डबल निकल कर आया है यहाँ पर लवर्स के कनेक्शन से। क्वीन ऑफ वैंड्स का कार्ड यहाँ पर आया है, सेवन ऑफ पेंटिकल्स, और इधर से बॉटम ऑफ द डेक में निकल कर आया है गाइस किंग ऑफ कप्स। वाव, क्या खूबसूरत कार्ड्स है गाइस, क्या बताऊं आपको, मज़ा आ गया कार्ड्स को देख कर। चलिए अब साइन और एलिमेंट की बारी यहाँ पर आती है। आ, साथ ही मैं आपको कुछ नंबर्स भी आज की रीडिंग में बताऊंगी, देख लेना अगर ये आपके पार्टनर के साथ मैच होता है। पहले नंबर्स की तरफ बढ़ते हैं। नंबर नाइन इंपॉर्टेंट है गाइज, नंबर टेन इंपॉर्टेंट है, सिक्स इंपॉर्टेंट है, फाइव इंपॉर्टेंट है, सेवन इंपॉर्टेंट है, नंबर ट्वेल्व भी इंपॉर्टेंट है, नंबर फोर्टीन भी इंपॉर्टेंट है, नंबर सिक्सटीन इंपॉर्टेंट है गाइज, नाइनटीन भी इंपॉर्टेंट नजर आया है, नंबर फोर्टीन भी इंपॉर्टेंट नजर आया है। और साइन और एलिमेंट में आज वर्गो की एनर्जी स्ट्रांग है, इसके अलावा कैंसर की एनर्जी स्ट्रांग है, इसके अलावा गाइज जेमिनी की एनर्जी डबल निकल कर आई है, ठीक है। और इसके अलावा आ, हमें नज़र आता है यहाँ पर आ, एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि। अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि। फायर साइन भी है लियो, सेजिटेरियस, एरीज या धनु और मेष राशि, ठीक है। तो और यहाँ जी हाँ वाटर साइन भी है बॉटम ऑफ द डेक से कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि। यानी कि कहने का मतलब है सारे साइन और एलिमेंट आज की रीडिंग में मौजूद है। जो नंबर्स मैंने आपको बताए हैं देख लेना क्या ये आ, आपके आपके पार्टनर के साथ मैच होता है। कभी आप दोनों डेट पर गए हो, पहली दफ़ा मिले हो, या हो सकता है कि ब्रेकअप इस दिन पर हुआ हो, या फिर इनका बर्थडे है या आपका बर्थडे है। फोर्टी और नंबर सेवनटीन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ईश्वर क्या संदेश देना चाहते हैं आपको, आप किस परिस्थिति से गुजर रहे हो, है ना। आप क्या आपका हाल उनको पता है, आपके दिल का दर्द उनको पता है, क्या वो सब कुछ देख रहे हैं पर आपको लग रहा है कि ईश्वर ने भी आंखें बंद कर ली है, उनको भी मेरा दर्द दिखाई नहीं देता। तो आप खुद देख लो क्या उनको आपका दर्द नहीं दिखाई दे रहा।
सिर्फ दर्द नहीं गाइज, उनको तो ये भी पता है कि इस इंसान को बहुत दर्द मिल चुका है, अब इस इंसान की ज़िंदगी में खुशियाँ आने की बारी है, अब इनको खुशियाँ देनी है, अब इनके लाइफ में बहुत बदलाव लेकर आना है, है ना। जो चीज़ ये इंसान पा नहीं सका वो सारी चीज़ें अब इस इंसान को देनी है, यानी कि जो इन्होंने आपको जो देना था वो दे दिया है गाइज, ठीक है। अब जो आने वाला वक्त है वो बहुत पॉजिटिव, पॉजिटिविटी से भरा हुआ है, खुशियों से भरा हुआ है। पाइल नंबर वन, सबसे पहले हर्मिट के कार्ड से ही शुरू करते हैं। और हर्मिट का कार्ड आपकी एनर्जीज ये बता रहा है कि आप बहुत ज़्यादा आइसोलेशन में हो, आप बहुत ज़्यादा दर्द में हो, आप बहुत ज़्यादा तकलीफ में हो, आप ना एक, एक ऐसे इंसान बनकर रह गए हो जिसे, जिसने जैसे कि ज़िंदगी जीना छोड़ दिया है, ज़िंदगी जीना आप जैसे भूल गए हो, है ना। किसी से आप, अ, बातचीत करना पसंद नहीं करते, आप, अ, अकेले रहना पसंद करते हो, अकेले में ही जो है आप खुश रह, खुश रहने की कोशिश करते हो। अपने आप में स्पिरिचुअल ग्रोथ भी आपकी हो रही है। देखिए यहाँ पर हमें सिक्स चक्रा का भी कार्ड मिला है जो आपके कॉन्शियसनेस को दिखा रहा है कि, अ, आपकी जो है स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो चुकी है, ठीक है। आप सही और गलत का जो डिफरेंस है आप उसे अब पहचानने लगे हो कि कौन सही है कौन गलत है। आपका जो ध्यान है ना वो इंसानों से भी ज़्यादा अब ऊपर वाले की तरफ लगता है। तो ये सारी चीज़ें है ना, हर्मिट का कार्ड और सिक्स चक्रा यही दिखा रहा है कि आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हो चुकी है गाइस, ठीक है। अब आप को ना कोई कोई इंसान या कोई भी सिचुएशन आपको धोखा या दर्द नहीं दे सकता, क्योंकि आपने लोगों पर शायद अब भरोसा करना छोड़ दिया है। आप बस ऊपर वाले पर कंसंट्रेशन आपने किया है, फोकस आपका ऊपर वाले की तरफ नजर आता है, तो बहुत ब्यूटीफुल बदलाव जो है आपके अंदर में हो रहा है। अगर नहीं हुआ है तो अब आने वाला वक्त ये सारे बदलाव लेकर आपकी तरफ आने वाला है गाइस, ठीक है। और जब हम ऊपर वाले की तरफ कनेक्टेड होते हैं ना गाइस, जब हम ऊपर वाले से रिश्ता बनाना शुरू करते हैं, फिर ऊपर वाला भी जो है यू नो आपकी तरफ कोई भी गलत लोगों को नहीं भेजता। आप पर उनका सपोर्ट होता है, आप पर उनकी निगाहें होती है। कोई भी, कोई भी इंसानी ताकत आपका बाल भी बांका नहीं कर सकती, ठीक है। तो वो कनेक्शन मुझे आपका और ऊपर वाले का यहाँ पर बनता हुआ नजर आया है, ठीक है। और ये क्यों हुआ है गाइस? ये इसलिए हुआ है क्योंकि जमाने ने, दुनिया ने, है ना, दुनिया के लोगों ने आपको तकलीफ दी है, आपको दर्द दिया है, और इसी वजह से आपने क्या किया, लोगों पर से आपका भरोसा उठ गया और आप जो है ऊपर वाले से भरोसा करें। जब हमें कब कभी ठोकर लगती है ना गाइज, तभी हम हमारी जो आंखें खुलती है, है ना। ठोकर लगने से पहले हमें ईश्वर की याद नहीं आती। जब हमें दर्द होता है, तकलीफ होता है, तभी ये इंसानी फितरत होती है ना। मैं सिर्फ आपकी बात नहीं कर रही हूँ, मैं, मैं खुद की भी बात कर रही हूँ। मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल जो होते हैं वो ना खुशियों के समय ऊपर वाले को भूल जाते हैं, और जब दर्द होता है, तकलीफ होती है, तब हम ऊपर वाले को याद करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कनेक्शन आपका इनके साथ क्यों बना वो मैं आपको बता चुकी हूँ। आपने अपनी जिंदगी में ना बहुत सारे टावर मूवमेंट झेले हैं गाइज। यहाँ पर टावर का कार्ड आपके जिंदगी के कहीं ना कहीं बर्बादी को भी दिखाता है, आपके जिंदगी के दर्द को भी दिखाता है कि आप बहुत बार टूट कर बिखरे हो, आपको बहुत बार गिराया गया है, आपके भरोसे को तोड़ा गया है। अगर RELATIONSHIP की भी मैं यहाँ पर बात करूँ तो ये यही दिखाता है कि आपने जिस पर भरोसा किया, यानी कि आपने ऊपर वाले से भी ऊपर इस इंसान को माना है जिनके साथ आप RELATIONSHIP में थे, वही आपको टावर देकर चला गया, वही आपकी ज़िंदगी में झटके देकर चला गया, है ना। और शायद इसी वजह से आपका अभी जो मैक्सिमम टाइम है, ज़्यादातर जो आपका समय है वो ऊपर वाले से मन्नतें मांगने में ही बीत रहा है, है ना। ऊपर वाले से आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, प्रेयर्स कर रहे हो कि मेरी ज़िंदगी में जो ये दर्द तकलीफें आकर गुजर चुकी है, है ना, मुझे इससे जल्दी निकालो, क्योंकि आप निकल नहीं पा रहे हो। हर्मिट ने बता दिया है कि आप स्टक एनर्जी में हो और यहाँ पर भी जो है एक्शन का कार्ड आया है, यानी कि आप आगे नहीं बढ़ रहे हो, किसी चीज़ में आपका मन नहीं लग रहा, कुछ करने का आपका मन नहीं हो रहा है ना, ना ना फैमिली ना फ्रेंड्स, है ना, किसी से भी आप ना सीधे मुंह बात भी नहीं कर पा रहे हो। तो इस तरीके से आपका अकेलापन ईश्वर को यहाँ पर नजर आ रहा है। गाइस मेरी तो बात छोड़ दो, है ना, मैं, मैं तो <clears throat> वही यहाँ पर आपको बता रही हूँ जो ईश्वर मुझे अभी कहने को कह रहे हैं। तो यहाँ पर स्ट्रेस का भी कार्ड आया है। अब ये दूसरा कार्ड है जो बताता है कि आपके, आपके दिमाग में तनाव बहुत है, आपके ज़िंदगी में तनाव बहुत है। ये कार्ड ये भी बताता है कि आप में से कई लोग लंबे वक्त तक डिप्रेशन की दवाइयाँ खा चुके हो या नींद की गोलियाँ खा चुके हो, या फिर यू नो आपकी हेल्थ, अ, अच्छी नहीं रही है इस टावर के आने के बाद। तो physical stress, mental stress, emotional stress, आपको स्ट्रेस का मतलब ही तनाव होता है, है ना। तो तनाव आपकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा है। तो पहले मैं आपके दर्द और तकलीफों के बारे में बता दूँ गाइस, ताकि है ना उसके बाद जो रिजल्ट आने वाला है वो आपको पता चले और आप रीडिंग मैच कर सको। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि वजह क्या है, है ना, इस टावर के आने के पीछे की वजह क्या है, वो वजह भी मैं आपको बता दूं। यहाँ पर सेवन ऑफ पेंटिकल्स आया है। अब ये कार्ड बता रहा है कि जिस रिश्ते को आपने इतनी शिद्दत से, इतनी शिद्दत से आपने ना इसमें टाइम इन्वेस्ट किया, प्यार इन्वेस्ट किया, है ना, बहुत नाजों से इस रिश्ते को आपने पाल पोस कर बड़ा किया, इस इंसान को इतना प्यार किया, है ना, तो एफर्ट्स, मेहनत, सारी चीज़ें आपकी नज़र आती है और वो कहीं ना कहीं आपका रुक गया है गाइज। ये जो ग्रोथ होनी है, आपका रिश्ता जो आगे बढ़ना था, टावर के आने के बाद ये रिश्ता कहीं ना कहीं रुक गया है और आपको लगता है कि मेरा तो सब कुछ लुट गया, मेरा तो सब कुछ बर्बाद हो गया, मेरा तो सब कुछ खत्म हो गया, मैंने जहाँ पर इतना एफर्ट लिया लगाया है, बदले में मुझे, रिटर्न में मुझे उसका वन परसेंट भी नहीं मिला है। फिर भी इंतज़ार यहाँ पर भी आपका नज़र आता है। आप जानते हो कि ये रिश्ता ऐसे ख़त्म नहीं हो सकता, इस रिश्ते को आगे बढ़ना ही होगा। और साथ में हर्मिट भी आपकी उम्मीद को दिखाता है कि आपने अभी भी गिव अप नहीं किया है, है ना। आपका ऊपर वाले पर इतना ज़्यादा भरोसा मुझे नज़र आता है कि आप अभी भी जानते हो कि ये रिश्ता ऐसे ख़त्म नहीं होगा, मेरे, अ, प्रॉब्लम्स इतनी, जो मेरी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स है उसका दी एंड एक दिन होगा ही, है ना। मुझे भी आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, मुझे भी सच्चा प्यार करने वाला इंसान मिलेगा, है ना, जिसने मेरे साथ दर्द, मेरे को दर्द दिया, मेरे लाइफ में है ना टावर जैसा मूवमेंट लाकर खड़ा कर दिया, एक ना एक दिन सारी चीज़ें, अ, जो है आगे बढ़ेगी। तो इसी पर जो है आपकी उम्मीद है मुझे बहुत ज़्यादा नजर आई है। तो चलिए अब बताते हैं गाइस कि क्वीन ऑफ सोर्ड्स भी, क्वीन ऑफ वैंड्स भी यहाँ पर आया है। अब ये कार्ड ये ईश्वर को नजर आता है कि ये इंसान, देखिए लवर्स का कार्ड आया है और जब भी लवर्स का कार्ड आता है इसका मतलब क्या होता है कि एक ऐसा इंसान जो प्यार के लिए पागल है, जो प्यार पाने के लिए और प्यार देने के लिए बना है, जिसे दुनिया में ऐसो आराम, यू नो, घर, गाड़ी, बंगला, इन सारी चीज़ों को एक तरफ रख दे और दूसरी तरफ आपकी चाहत हो, आपका प्यार हो, तो आप किसे चुनोगे? आप प्यार को चुनोगे। बाकी चीज़ को आप जो है अपनी ज़िंदगी से निकाल कर फेंक दोगे कि आपको इनकी ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास प्यार हो गया, आ, आपके पास अगर प्यार आपको मिल गया है ना, तो आप सोचोगे कि मैं उनके साथ मिलकर रूखी सूखी खा लूँगी या खा लूँगा, जैसे भी ज़िंदगी मुझे मिलेगी मैं चला लूँगी या चला लूँगा, है ना। ये सारी चीज़ें तो हम बाद में भी अर्न कर सकते हैं, बाद में भी कमा सकते हैं, पर सच्चा प्यार अगर चला गया जिंदगी से तो जैसे जिंदगी थम सी जाती है आपके लिए, है ना। तो ये नजर आता है गाइस, लवर्स का डबल कनेक्शन आने का मतलब ही यही है कि प्यार के लिए आप अपनी जिंदगी भी कुर्बान कर सकते हो। इतना शिद्दत वाला, इतना प्योर कनेक्शन जो है आपका नजर आता है। पर यहाँ पर मैं एक पर को भी ऐड करना चाहूंगी, एक बट को ऐड करना चाहूंगी, और वो है क्वीन ऑफ वैंड्स का कार्ड। ईश्वर यहाँ पर ये देख पा रहे हैं कि एक इंसान जिनके मन में प्यार ही प्यार था, है ना, सिर्फ इमोशंस थे, उन्हें, अ, यू नो पैसे रुपए की चीजें कभी भी इनको आकर्षित नहीं कर पाई, ऐसे एक, एक इंसान को जो है आज कठोर बना दिया गया है, निर्दयी बना दिया गया है। एक ऐसे इंसान को अपना प्यार पर भरोसा सा उठ गया है, बहुत ज़्यादा मजबूत आप जो है आपने अपने आप को बना लिया है इस टावर के आने के बाद। तो कहीं ना कहीं रूखापन आप में आ गया है गाइस, ठीक है। आप में ना, आपकी बोली में शायद पहले जैसे मिठास नहीं है, क्योंकि मन में दर्द है ना, मन में तकलीफ है, आप बीती बातों को भूल नहीं पा रहे हो, तो वो इन तकलीफों की वजह से आप बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गए हो, स्ट्रांग भी आपको बनाया गया है, पर फिर भी अंदर तो वो मासूम सा दिल ही है जहां पर इंतजार और प्यार ईश्वर को नजर आ रहा है। तो चलिए, ये तो रही वो बातें गाइस जो सिचुएशन अभी आपकी जो चल रही है, है ना, वो सिचुएशन मैं आपको यहाँ पर बता चुकी हूँ। अब आने वाले वक्त में ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। सबसे पहला संदेश ही इनका एक्शन का निकल कर आया है, यानी कि पहली बात ही ये आपसे ये कह रहे हैं कि आप अपनी ज़िंदगी में जिस तरीके से हर्मिट के कार्ड से आप रुके हो, हर्मिट के मोड में आप रुके हुए हो ना, आपने कैरियर के बारे में सोचना छोड़ दिया, आपने फ्यूचर के बारे में सोचना छोड़ दिया, आपको किसी चीज़ में इंटरटेनमेंट नहीं आता, आप मज़े नहीं करते, दोस्तों के साथ नहीं मिलते, मतलब जिस चीज़ से आपको थोड़ा सा खुशी मिले ना वो चीज़ें आपको करनी ही नहीं है। There is no action in your life pile number one, कोई भी एक्शन ईश्वर को नज़र नहीं आ रहा। तो इस तरीके से अगर आप अपनी ज़िंदगी में रुक जाओगे गाइज तो आने वाली चीज़ें कभी भी आपके पास नहीं आएगी। तो सबसे पहले फर्स्ट एडवाइस आपके लिए ये है कि लाइफ में स्टार्ट हो जाओ, मूव ऑन होना स्टार्ट हो जाओ। लाइफ में जो है आगे बढ़ना है आपको, ठीक है, एक्शन लेना है आपको, कुछ ना कुछ आपको करना है, ठीक है। जिंदगी ऐसे ही बेकार जा रही है आपकी without action, without doing anything. तो इस तरीके से अपनी जिंदगी को जो एक बार मिलती है उसे ऐसे व्यर्थ जो है आपको गंवाना नहीं है गाइस, ठीक है। तो एक्शन यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। अब चलिए बताते हैं और क्या क्या आने वाली है। देखिए गाइस, लवर्स का कनेक्शन डबल निकल कर आया, मैं बार बार कह रही हूँ। तो आपको ये समझना है गाइस कि आप जिस इंसान से प्यार करते हो या आप अगर चाहते हो कि आपकी ज़िंदगी में भी सच्चा प्यार आए, है ना, किसी के साथ रिश्ते में हो तो बात ही ख़त्म, अगर किसी के साथ रिश्ते में नहीं हो फिर भी चाहते हो कि आपको कोई सच्चा प्यार दिल से ना, सिर्फ आपको प्यार करने के लिए कोई आए, अगर आप ऐसा चाहते हो तो देखिए आपका कनेक्शन इस इंसान के साथ बहुत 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 स्ट्रांग जो है ऊपर वाले ने बनाकर भेजा है। टावर भले ही जितने आकर गुजर जाएगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ऊपर वाले ने आपको कह दिया है कि तुम्हारे लिए सच्चा प्यार मैंने लिख दिया है तुम्हारी किस्मत में, तुम्हारा डिवाइन लव, तुम्हारा सोलमेट, जहां पर प्यार जो है बिल्कुल बराबरी का होने वाला है, तुम उससे उतना ही प्यार करोगे और वो भी तुमसे उतना ही प्यार करेगा। तो प्यार के मामले में गाइज आपकी किस्मत बहुत ही ब्राइट है। मुझे आज पाइल नंबर वन की रीडिंग करते हुए मुझे बहुत खुशी हो रही है गाइज, क्योंकि मैं देख पा रही हूँ कि कुछ लोगों का जो यहाँ पर आज की जो जिनकी एनर्जी है ना, उन्हें उनका सच्चा प्यार मिलने वाला है। सच्चा प्यार, ऐसा प्यार जिसमें कोई खेल नहीं है, ऐसा प्यार जिसमें पॉलिटिक्स नहीं है, ऐसा प्यार जिसमें यू नो ऊपर वाले की मर्जी है, ऊपर वाले का आशीर्वाद है आप दोनों के ऊपर में, है ना। तो ऐसा प्यार जो है आपके लिए लिखा गया है। ईश्वर आपसे ये पहली गारंटी दे रहे गाइस कि तुम्हें जो है तुम्हारा सच्चा प्यार दे दिया जाएगा तुम दोनों को। जी हाँ, तुम दोनों को। मैं हालांकि रीडिंग तो आपकी कर रही हूँ, पर यहाँ पर आप दोनों का ही एनर्जी निकल कर आया है। तो देखिए तुम दोनों को ही मैं एक करने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर टोटलिटी का कार्ड आया है, है ना। टोटलिटी बता रहा है कि जिस तरीके से अभी टावर के बाद आप दोनों जुदा हो गए हो, आप दोनों माइनस में जा रहे हो अभी, है ना, माइनस चल रहा है आप दोनों का। आप अपनी जिंदगी में हो, आप दूर हो, आपके पर्सन कहीं और है, वो भी आपसे दूर है। तो अभी माइनस का जो स्टेज चल रहा है गाइज, वहां पर अब जो है प्लस होना है, यानी कि वन प्लस वन टू यहाँ पर होने वाला है गाइज। आप दोनों जो है एक होने वाले हो, आप दोनों जो है मिलने वाले हो, और मिलकर आप दोनों के बीच में क्या होने वाला है गाइज, यहाँ पर आया है वी आर द वर्ल्ड का कार्ड, यानी कि आप दोनों ही एक दूसरे की दुनिया हो। ईश्वर ने ही बोल दिया है गाइज, ईश्वर ने ही आपको बता दिया है कि आप दोनों को एक दूसरे के लिए बनाया गया है। तो इस टावर से घबराने की क्या जरूरत है, ये तनाव लेने की जरूरत क्या है, आप अपने आप को रोकने की क्या जरूरत है गाइस। खुलकर जिंदगी जियो ना, इस भरोसे पर जियो कि मुझे मेरा सोलमेट मिल रहा है, मेरे भाग्य में इनको लिखा जा चुका है, मैं इनकी हूँ और ये मेरे हैं। तो इस तरीके का कॉन्फिडेंस जो है आपको अपने में लेकर आना है गाइस। जिंदगी को रोकना नहीं है, मस्ती से चलो अपनी जिंदगी में, आगे बढ़ो अपनी जिंदगी में, क्योंकि इन्हें आपसे कोई दूर नहीं कर सकता। इनका और आपका एक होना तय है। पाइल नंबर वन समझ गए, तय है, ये लिखा जा चुका है। देखिए मैजिशियन का भी कार्ड आया है। अब ये भी बता रहा है कि ईश्वर पूरी ताकत लगा देंगे। जिस भी ऊपर वाले को आप मानते हो ना गाइज, आप ईश्वर, आप ईश्वर को मानते हो, अल्लाह को मानते हो, आप, आप क्रिश्चियनिटी को मानते हो, है ना, जीसस को मानते हो, मतलब किसी भी धर्म से आप क्यों ना जुड़े हुए हो गाइज, आप के साथ आपके ईश्वर है। आप दोनों का कनेक्शन इतना मैजिकल है कि इसमें जो है ऊपर वाला भी जो है मैजिक डालने वाला है, अनएक्सपेक्टेड चीज़ें करने वाला है। इस रिश्ते को एक बनाने के लिए, आप दोनों को टोटल करवाने के लिए ऊपर वाला पूरी की पूरी जो है मेहनत यहाँ पर करने वाला है गाइज। और कुछ भी हो जाए इस कनेक्शन से आपको कोई दूर नहीं कर सकता, कोई आपको अलग नहीं कर सकता। ये एक सत्य है गाइज, आपको समझना है, ठीक है। तो प्यार के साथ साथ कितना ज़्यादा एक दूसरे को पाने की ख्वाहिश है, अट्रैक्शन है, एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हो आप लोग, है ना। तो इतना जब इतना गहरा जब कनेक्शन होता है गाइस, तो ईश्वर को भी झुकना पड़ता है कि नहीं, इन्हें जुदा नहीं करवाना है, इनका एक होना ज़रूरी है, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के बिना जी नहीं पाएंगे। तो उस तरीके का प्यार यहाँ पर नजर आया है गाइस। देखिए अगर मैं एक्शन के बारे में यहाँ पर बात करूँ, देखिए चैरिट का एक्शन, नाइट ऑफ सोर्ड्स का एक्शन, और यहाँ पर भी हमें एक्शन ही मिला है। यानी कि बहुत जल्द ये सारी चीज़ें जो अभी तक पैसिव है, यानी कि आप भी हर्मिट में हो, आप भी आगे नहीं बढ़ पा रहे, आपके पर्सन भी जो है हर्मिट में ही होंगे, मतलब वो आपको कांटेक्ट नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब हर्मिट का मोड चल रहा होगा, या फिर वो अपने कर्मा में है, या कुछ भी है गाइस, है ना। आप दोनों का एक्शन नहीं है एक दूसरे के साथ, आप दोनों का मिलना नहीं है एक दूसरे के साथ, है ना। तो ये सारी चीज़ें चेंज होने वाली है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आपका इनकी तरफ बढ़ना और आपके पर्सन का आपकी तरफ आना ही मुझे नजर आया है। बहुत सॉलिड डिसीजंस आप लेते हुए नजर आए हो, आप आगे बढ़ते हुए नजर आए हो। और किसके पास जाते जा रहे हो गाइज, आप अपनी दुनिया के पास जा रहे हो। और आपकी दुनिया कौन है? आपकी दुनिया है ये इंसान जिसके साथ अभी आप जुदाई में हो, माइनस में हो, सब्ट्रैक्शन यहाँ पर चल रहा है। तो ऐड होने के लिए, वन प्लस वन होने के लिए गाइज आप यहाँ पर एक्शन ले रहे हो, कमिटमेंट यहाँ पर देते हुए नजर आए हो, बोल्ड डिसीजंस यहाँ पर लेते हुए नजर आए हो गाइज। और फाइनली आपको वो इंसान मिल जाएगा जिसके लिए जो है आप मन में अभी भी प्यार लेकर बैठे हो, इमोशंस लेकर बैठे हो, आप इन्हें भूल नहीं पा रहे हो, है ना। तो इतना ज़्यादा प्यार ईश्वर को आपके मन में नजर आ चुका है गाइज। और आप, आप इस बात को मानिए कि ईश्वर इतना निर्दयी नहीं है, ईश्वर इतना कठोर नहीं है। उनको आपके दर्द भी नज़र आ रहे हैं, आपका स्ट्रेस भी नज़र आ रहा है। आप किस चीज़ को पाने के लिए मैनिफेस्ट कर रहे हो, आप एक मैनिफेस्टर भी हो गाइज। हर्मिट का कार्ड, सिक्स चक्रा यहाँ पर आया है, मैजिशियन का कार्ड। ये तीनों ही कार्ड बता रहे हैं कि आप बहुत बड़े मैनिफेस्टर हो, आप हर पल हर वक्त ऊपर वाले से दुआएं कर रहे हो कि आपका प्यार आपको वापस मिल जाए और आपकी दुनिया खुशियों से भर जाए, है ना। तो क्या आपकी दुनिया खुशियों से भरेगी गाइस? देखिए यहाँ पर हमें मिला है लास्ट कार्ड की रीडिंग कर रही हूँ मैं, जो है सन का कार्ड। और ये कार्ड दिखाने के लिए, बताने के लिए काफ़ी है कि आपकी ज़िंदगी में अब बहुत जल्दी खुशियाँ दस्तक देने वाली है। आपका जो जो भी सपना है आपकी ज़िंदगी में, जो भी अभी अंधेरा चल रहा है गाइस, उस अंधेरे का के हटने का समय आ गया है। क्लैरिटी आपको मिलेगी। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जिसमें आप अभी भी अनजान हो, जिसके बारे में आपको पता नहीं है, बहुत सारी चीज़ें आपसे छुपाई गई है गाइस, वो सारी चीज़ें उजाले की तरह ना सब कुछ आपके सामने क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। आपको सारी चीज़ें, खुशियाँ, हैप्पी रिलेशनशिप, कमिटमेंट, मैरिज, बाल बच्चे, ट्रैवलिंग, वॉट एवर यू वांट, जो भी आप मैनिफेस्ट में मांग रहे हो ना गाइस, वो सारी चीज़ें खुशियाँ बनकर आपके दरवाजे पर आ रही है गाइस। बहुत जल्दी ये सारी चीज़ें होने वाली है। तो आप देखिए, एक से बढ़कर जो एक कार्ड्स यहाँ पर निकल कर आए हैं वो दिखा रहे हैं कि भले ही अभी आपका दौर बुरा चल रहा है, भले ही अभी आपका प्रेजेंट सिचुएशन बुरा चल रहा है, पर आने वाला वक्त ऐसा नहीं है गाइस। पाइल नंबर वन, बहुत लकी हो आप लोग, बहुत लकी हो आप लोग कि आपको ऐसे कार्ड्स मिले हैं आज, आपको ऐसे ब्लेसिंग्स मिली है आज, जहाँ पर लवर्स के साथ साथ we are the world, the sun का कार्ड, चैरिट का एक्शन है ना, और स्पिरिचुअल अवेकनिंग, आपकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग भी हो रही है। यानी, यानी कि हर सारी पॉजिटिव चीज़ें आपको यहाँ पर मिल रही है। बस मैं आपसे ये कहूँगी कि जो आपने अपने आप को थोड़ा सा कठोर बना रखा है ना गाइस, ये जानती हूँ कि डेफिनेटली टावर के आने के बाद ही आप इतना अपने आप को स्ट्रिक्ट बनाए हुए हो, है ना, ऐसा दिखाने की कोशिश कर रहे हो, प्रिटेंड कर रहे हो कि अब आपको फ़र्क नहीं पड़ता, पर फ़र्क कितना पड़ा है ये मैं जानती हूँ गाइस, है ना। तो अपने आप को ऐसे ऐसा दिखावे पर ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है गाइस। आपके मन में बहुत प्यार है अभी भी, अभी भी अगर आपको कोई दो मीठे बोल अगर कोई आपके साथ बोल दे ना तो आपके आंखों से आंसू आ जाएंगे। अगर अभी भी आपके पर्सन आपको एक मैसेज भेज देना गाइस तो आपकी आंखों से आंसू आ जाएंगे। तो इतने इमोशनल हो आप गाइस, इमोशन से भरे हुए इंसान हो आप, है ना। तो इस दिखावे पर रहने की जरूरत नहीं है। लोगों से अच्छे से बात करो, ढंग से बात करो, है ना। जो आप हो वैसे ही रहो, किसी के लिए खुद को बदलने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है गाइस। आप तो एक अच्छे सोल हो, प्योर सोल हो गाइस, है ना, जिसने हमेशा प्यार दिया है दूसरों को, है ना। बदले में चाहे आपको धोखे मिले, आपको टावर मिला, आपको दर्द मिला, इन सारी चीज़ों से अपने आप को बदलना नहीं है गाइस। बदलना है तो पॉजिटिव वे में बदलो, है ना, ताकि आपकी खुद की ग्रोथ हो, ठीक है, समझ गए। तो थोड़ा एक्शन यहाँ पर जरूरी है। ऊपर वाला चाहते हैं कि आप कुछ ना कुछ लाइफ में छोटा मोटा ही सही कुछ ना कुछ करो, और आने वाले वक्त में जो एक्शन यहाँ पर होने वाले हैं वो तो ऊपर वाला ही करने वाला है। देखिए यहाँ पर भी आपको दो घोड़े नजर आ रहे होंगे, एक व्हाइट एंड एक ब्लैक, है ना। ब्लैक और व्हाइट का यहाँ पर कॉम्बिनेशन आपको नजर आता होगा, है ना। तो ये भी दो है जो है दो पार्टनर की एनर्जी है, है कि नहीं। तो इसी तरीके से खुशी होकर मस्ती मजाक करते हुए जिंदगी में साथ एक ही दुनिया में, है ना, आप लोग इसी तरीके से रहने वाले हो। एक्शन डेफिनेटली होकर रहेगा गाइज, आपको बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, समझ गए। तो चलिए अब SAI BABA की तरफ से भी एक मैसेज निकाल लेते हैं, एक या दो। कार्मिक क्लेंजिंग, तो आ, यहाँ पर जो है गाइज आप में से कई लोगों का जो सेपरेशन चल रहा है, है ना, जो प्रॉब्लम चल रही है, तो हो सकता है कि कुछ कर्मा का भी यहाँ पर प्रॉब्लम है आप दोनों का, है ना। कार्मिक आपका कर्मा भी साफ हो रहा है, आप जो आपको दर्द मिल रहे हैं, जो चीज़ें आप भुगत रहे हो, वो सारा का सारा जो है कर्मा क्लिनजिंग की वजह से हो रहा है। तो इसे जो है एक प्रोसेस की तरह लीजिए कि ऊपर वाले ने आपकी भलाई के लिए ही ये सारी चीज़ें रची हैं, ये सारी चीज़ें रची हैं, ठीक है। और आने वाला वक्त जब आपका कर्मा क्लीन हो जाएगा, आपकी सारी दुख तकलीफें भी दूर हो जाएगी, समझ गए। One more, trust and faith, भरोसा कीजिए, बिलीव कीजिए। Let your trust and faith be stronger than your fears and upsets. तो जो यहाँ पर स्ट्रेस का कार्ड आया है, है ना, ऊपर वाले ने कहा है कि आप ना, मैंने शुरुआत में ही आपसे कहा था कि टावर आने के बाद शायद आप लोगों पर भरोसा नहीं करते, इसलिए शायद आप ईश्वर से, ईश्वर के साथ ज़्यादा कनेक्शन में हो, है ना। तो यहाँ पर ये कहा है कि अपने डर, अपने डर से निकलो, अपने डर पर जीत हासिल करो, है ना। भरोसा करो कि जो भी होगा वो अच्छा होगा, ठीक है। इसे स्ट्रांग बनाना है, अपने भरोसे को आपको स्ट्रांग बनाना है गाइस, समझ गए। तो ये थी गाइस आपकी रीडिंग, आई होप आपको समझ में आई है। और जो यहाँ पर आपको करने के लिए कहा गया है उसे आपको फॉलो करना है, तनाव नहीं लेना है, ओवर थिंकिंग नहीं करनी है, डिप्रेशन में नहीं जाना है गाइस, ठीक है। आप एक बहुत अच्छे इंसान हो और अच्छे इंसान के साथ बुरा कभी नहीं होता गाइस। ऊपर वाला आपके साथ में है, ठीक है। ऊपर वाला आपको वो सारी चीजें दे रहा है जिसे पाने का हक आप रखते हो, ठीक है। तो यहाँ पर किसी के सामने मांगने की, गिड़गिड़ाने की जरूरत नहीं है। जब समय आएगा आपको वो सारी चीजें ब्लेसिंग की तरह मिल जाएगी, ठीक है। आपका प्यार मिल जाएगा, आपका सोलमेट मिल जाएगा और आपकी आने वाली जिंदगी टेन, यहाँ पर जो सन का कार्ड आया है, है ना, ये टेन ऑफ कप्स की एनर्जी ही है, वो वो सारी ब्लेसिंग्स आपको मिलने वाली है गाइस, ठीक है। तो इतना कहते हुए अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी पाइल नंबर टू एन से लेकर जेड तक सेलेक्ट किया है, चलिए देख लेते हैं कि आपकी एनर्जीज कैसी है, ठीक है। ईश्वर आपके बारे में क्या जानते हैं और वो आपको क्या बताना चाहते हैं, यानी कि ईश्वर का संदेश आपके लिए क्या है। बेसिकली ये RELATIONSHIP READING ही मैं कर रही हूँ गाइस, क्योंकि हमारे फैमिली मेम्बर्स में ज़्यादातर जितने भी मेम्बर्स हैं उन्हें RELATIONSHIP को लेकर ही प्रॉब्लम है। ऐसा नहीं है कि कैरियर को लेकर प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम चारों तरफ से है, फिर भी <clears throat> RELATIONSHIP को ही फोकस मैं करना चाहूँगी रीडिंग में। पर फिर भी अगर कैरियर से रिलेटेड भी कुछ अगर निकलता है और गाइडेंस आपको ऊपर वाला देने चाहते हैं तो मैं उसी हिसाब से आपको सारी चीज़ें बताऊंगी। देखते हैं कैसे कार्ड्स निकल कर आते हैं, है ना। ईश्वर की मर्जी पर डिपेंड करता है कि कार्ड्स भी कैसे निकलने हैं, है ना गाइस। तो चलिए सबसे पहले आपकी एनर्जी देखेंगे। एनर्जी ऑरेकल कार्ड से दो कार्ड्स मैं यहाँ से निकालूंगी और आपकी, आपकी सिचुएशन कैसी है, है ना, और गाइडेंस क्या होने वाली है, इन दो कार्ड से पता चलेगा आपके बारे में, ठीक है गाइस। फिफ्थ चक्रा का कार्ड निकल कर यहाँ पर आया है गाइस। आप में से कई लोगों को थ्रोट चक्रा में ब्लॉकेजेस यहाँ पर नजर आया है, मतलब खुलकर फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हो, भावनाएं बता नहीं पा रहे हो, दिल का दर्द बता नहीं पा रहे हो, कुछ भी किसी से कहना चाहते हो तो ऐसा लगता है कि सारी चीज़ें गले में ही अटक गई है आपकी, है ना। तो थ्रोट चक्रा, चक्रा जो है ब्लॉकेजेस यहाँ पर नज़र आ रहा है, पर पॉजिटिविटी ये है कि ये ब्लॉकेजेस खुलने वाली है, ठीक है। तो पहला कार्ड ये निकल कर आया है, बहरहाल बाद में इसके बारे में बात करेंगे। स्ट्रैटेजी का कार्ड यहाँ पर निकल कर आया है गाइस। चलिए ये दो मैंने निकाले हैं एनर्जी ऑरेकल कार्ड से आपके लिए एनर्जीज। अब गाइस मैं सबसे पहले ऑरेकल कार्ड्स यूनिवर्स की तरफ से चार कार्ड्स निकालूंगी। यहाँ से चार कार्ड्स निकालने के बाद फिर टैरोट से कार्ड्स निकालेंगे, ठीक है ना। देखते हैं ईश्वर को क्या नजर आता है आप में। नंबर 39 और नंबर 21 इम्पोर्टेंट हो सकता है। द आउटसाइडर का पहला एनर्जी निकल कर आया है आपके लिए। आज की रीडिंग पूरी की पूरी आपकी एनर्जीज है और फ्रेंडलीनेस का कार्ड आया है। <clears throat> बिल्कुल ये ना एकदम ऑपोजिट एनर्जी है गाइस, ठीक है। फ्रेंडलीनेस और आउटसाइडर बताएंगे आपको इसका मतलब क्या है। सप्रेशन का कार्ड आया है। आपके कार्ड्स देखकर तो मुझे ही आंसू आ रहे हैं, रोना जैसा फील हो रहा है गाइस। जब मैं आउटसाइडर के इस कार्ड को देखती हूँ ना तो मेरा दिल बहुत दर्द में चला जाता है, मुझे बहुत बैड फील होता है। कैसे एक्सप्रेस करूँ आपको। बहरहाल यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन का भी कार्ड आया है, बदलाव, ट्रांसफॉर्मेशन। तो चलिए ये चार कार्ड्स मैंने निकाल लिए हैं यहाँ से यूनिवर्स की तरफ से। अब टैरोट से भी निकालेंगे चार कार्ड्स और दूसरे डेक से भी निकालेंगे चार कार्ड्स और उसके बाद आपकी रीडिंग स्टार्ट होगी, ठीक है। चैरिट का पहला कार्ड निकल कर आया है, खूबसूरत एनर्जी आई है गाइस, पहला ही। Four of cups, queen of cups, five of pentacles. और ये है आपके चार कार्ड जो मैंने इस टैरोट से निकाले हैं। और बॉटम ऑफ द डेक में गाइस मैजिशियन का कार्ड निकल कर आया है आपके लिए, ठीक है, मैजिशियन। चलिए इस डेक से भी चार कार्ड्स निकालेंगे गाइस, ठीक है। द वर्ल्ड का कार्ड आया है, <clears throat> बिल्कुल वर्ल्ड यहाँ पर आया है, इधर से ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड आया है। बहुत बदलाव होने वाला है आपकी ज़िंदगी में, बहुत बड़े बड़े बदलाव, चेंजेस आपकी लाइफ में होते हुए नजर आए हैं गाइस, ठीक है। साइकिल है आपकी ज़िंदगी में ना, बहुत बड़ा चक्र है, कर्मा यहाँ पर कुछ काम कर रहा है आपका। The tower, eight of cups, The last one is chariot और सेम एनर्जी यहाँ से भी हमें चैरिट की मिली है, इधर भी हमें चैरिट मिल चुका है और बॉटम ऑफ द डेक में स्ट्रेंथ का कार्ड आया है गाइस, स्ट्रेंथ, ठीक है। ये है आपकी ओवरऑल एनर्जी जो इस डेक से निकल कर आई है। दोनों ही बड़े कार्ड जो है बॉटम ऑफ द डेक में मैजिशियन और स्ट्रेंथ की एनर्जी जो है बड़े कार्ड्स निकल कर आए हैं। चलिए कुछ नंबर्स की तरफ इशारा करते हैं, देख लेना ये नंबर्स आपके साथ मैच तो नहीं होते या आपके पार्टनर के साथ, ठीक है। Number five, number two, number ten, number thirteen, number seven है, नंबर फोर है, नंबर फाइव रिपीट होकर आया है तो नंबर टेन भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसके अलावा गाइज एट इंपॉर्टेंट है, नंबर ट्वेंटी वन भी इंपॉर्टेंट है, नंबर सिक्सटीन भी इंपॉर्टेंट नजर आ रहा है। और साइन और एलिमेंट की बात करूँ तो लियो की एनर्जी आज की रीडिंग में बहुत स्ट्रांग है। इसके अलावा कैंसर की एनर्जी स्ट्रांग नजर आई है। इसके अलावा वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि। अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या और मकर राशि। <clears throat> तो यही साइन और एलिमेंट यहाँ पर ज़्यादा नजर आए हैं, पर ये आपके एनर्जीज है। अगर सिचुएशन मैच होती है गाइज तो आपको देखना है कि ये रीडिंग आपके लिए है। एनर्जीज पर जाओ, ठीक है, एनर्जीज देखो, है ना। साइन और एलिमेंट को थोड़ा सेकेंडरी, सेकेंडरी प्रायोरिटी देना है आपको। एनर्जीज मैच होती है या नहीं वो इंपॉर्टेंट है आज की रीडिंग में, ठीक है। तो ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं? ईश्वर को सबसे पहले आ, क्या नजर आ रहा है आपकी जिंदगी में? आखिर आपकी जिंदगी में चल क्या रहा है? क्या ईश्वर को आपका, आपकी लाइफ के बारे में कुछ पता भी है, है ना आपको? क्योंकि आप में से कई लोगों को लगता है कि ईश्वर ने भी अपनी आंखें बंद कर ली है, ईश्वर को भी आपका दर्द नजर नहीं आता, ईश्वर भी जो है बुरे लोग हैं उनका ही साथ देते हैं। कई कमेंट्स ऐसे आते हैं गाइस कि ईश्वर ने भी हमारा साथ नहीं दिया, ईश्वर को भी हमारा पेन नजर नहीं आता। तो क्या ये सच है? क्या ईश्वर ने वाकई में अपनी आंखें मूंद रखी है? क्या उन्हें आपका कुछ नहीं पता कि आपकी ज़िंदगी का सफ़र कैसा चल रहा है? तो चलिए मैं अब आपको बताती हूँ कि ईश्वर को आप में क्या नज़र आ रहा है। गाइज आप एक ऐसे इंसान हो ना जिसने हमेशा हर किसी इंसान के साथ ना अच्छा बिहेवियर किया है, यानी कि आपने हर किसी इंसान का साथ दिया है। फ्रेंडलीनेस का जो कार्ड मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है वो दिखाता है कि आप हर इंसान के साथ रहे हो, उनके बुरे वक्त में, उनके अच्छे वक्त में आपने जो है अपना दोस्ताना निभाया है, है ना। चाहे वो फैमिली का दायित्व हो, परिवार के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटीज हो या दोस्तों के लिए कुछ करना हो, है ना, आप हमेशा सबके साथ अच्छे रहे हो, है ना। आपका नेचर ऐसा है कि आप सभी को खुश देखना चाहते हो, आप सभी के साथ मिलकर रहना चाहते हो। पर मुझे यहाँ पर लगता है कि जैसी भावना आपकी यहाँ पर है दूसरों के लिए, है ना, कि अच्छा सोचो, दूसरों के लिए अच्छा करो, दूसरा, दूसरों का बुरा न, मत सोचो, है ना, यही आप मन से आप ऐसे इंसान हो कि दूसरों का बुरा आप नहीं सोचते। पर क्या आपके साथ सब कुछ रिटर्न में अच्छा आ रहा है जो आप दे रहे हो, है ना, जो आप जैस, जिस तरीके का बिहेवियर आप कर रहे हो दूसरों के साथ, है ना, देना, देने में बिलीव करते हो आप, पर क्या आपको रिटर्न में वो सारी चीज़ें मिल रही है? सवाल यहाँ पर ये है।
तो मैं आपको बता दूं गाइस कि बिल्कुल नहीं, क्योंकि यहाँ पर मुझे जितने भी कार्ड्स नजर आए हैं वो यही दिखा रहे हैं कि प्यार के बदले में धोखा, दोस्ती के बदले में जो है गद्दारी, है ना, यही सारी चीज़ें आपको मिली है। मतलब आपने जब भी किसी का साथ पाने की कोशिश की, जब भी किसी का आपने you know किसी को साथ देने की आपने कोशिश की, आपको हमेशा निकाल दिया गया है उस RELATIONSHIP से या उस रिश्ते से। यहाँ पर मैं सिर्फ आपके पर्सनल <clears throat> अफेयर की बात नहीं कर रही, यहाँ पर मैं हर उस रिश्ते की बात कर रही हूँ जहाँ पर आपका योगदान बहुत रहा है, पर आपको हमेशा जो है ना बेदखल सा कर दिया गया है। क्योंकि आप देख लीजिए फ्रेंडलीनेस के कार्ड के बिल्कुल बगल में जो है आउटसाइडर का कार्ड आया है। ये कार्ड ब-, दिखाने के लिए, बताने के लिए काफ़ी है कि हर उस रिश्ते ने जिसे आपने अपना माना है, उसने, उन्होंने जो है आपको हमेशा बाहर ही रखा है। मतलब कोई भी चीज़ प्यार के बदले आपको प्यार नहीं मिला है, दोस्ती के बदले आपको दोस्ती नहीं मिली है, रिश्ते के बदले में आपको रिश्ता नहीं मिला है, और आप हमेशा ऐसा महसूस करते हो कि इन लोगों के बीच में मेरे, मेरी कोई जगह नहीं है, इनके दिल में मेरे लिए कोई जगह, जगह नहीं है, ये हमेशा मुझे जो है अलग कर देते हैं, चाहे मैं कितना भी कोशिश कर लूँ इन लोगों के, इन लोगों के पास जाने की या इन लोगों को सपोर्ट करने की, इन लोगों का साथ देने की, है ना। आप चाहते ही दो चीज़ हो, प्यार और दोस्ती। आपके मन में यही चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हर मतलब रिश्ता आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर क्वीन ऑफ कप्स का भी कार्ड आया है जो आपके मासूमियत को दिखाता है, जो आपके साफ दिल को दिखाता है, जो आपके मन के प्यार को दिखाता है कि आपके मन में किसी के लिए कभी नफरत नहीं रही है, कभी घृणा आपने किसी से नहीं की है, कभी बदला लेने की आपने बातें नहीं सोची है, पर हमेशा जो है आपको, अ, कट ऑफ कर दिया जाता है, आपको अलग कर दिया जाता है, और आप हमेशा एक ऐसे इंसान की तरह महसूस करते हो कि काश मैं, मैं, मेरी भी जगह उन लोगों के साथ होती, काश मुझे भी वो लोग एक्सेप्ट करते, काश मुझे भी जगह देते, काश मुझे भी शामिल करते अपनी खुशियों में, ना। पर शायद वो जगह आपको कभी भी लोगों की ज़िंदगी में मिली नहीं है गाइस, ठीक है। आप देख लेना कि ये एनर्जीज क्या आपकी मैच हुई है। तभी मैं आपसे कह रही थी कि अगर आपके साइन और एलिमेंट नहीं आए हैं तो कोई बात नहीं, एनर्जीज मैच होनी चाहिए। अब यहाँ पर सप्रेशन का कार्ड आया है, इसके बारे में कुछ देर बाद बात करूंगी कि ये सप्रेशन क्यों चल रहा है आपकी ज़िंदगी में। पाइल नंबर टू, जिस तरीके से मुझे आपकी, आपका एक मासूम दिल टूटा हुआ यहाँ पर नजर आ रहा है ना कि प्यार चाहिए मुझे, मुझे बस प्यार की तलाश है, मुझे और कुछ नहीं चाहिए ज़िंदगी में, बस मेरे ज़िंदगी में जो कमी है, प्यार की कमी, RELATIONSHIP की कमी, वो बस आकर फुलफिल हो जाए, वो बस आकर भर जाए। पर शायद यहीं पर कहीं आप अनलक्की सा अपने आप को महसूस कर रहे हो, क्योंकि आपका जो प्यार है वो अभी आपसे दूर चला जा चुका है गाइस, क्योंकि हमें यहाँ पर मिला है एट ऑफ कप्स, ठीक है। ये कार्ड दिखा रहा है, या तो ये आपकी एनर्जी हो सकती है या ये आपके पार्टनर की एनर्जी हो सकती है कि इस RELATIONSHIP में, है ना, जिसकी तलाश आपको सबसे ज़्यादा है, जिसकी ज़रूरत आपको सबसे ज़्यादा है, यानी कि प्यार, उसी प्यार के करीब आज आप नहीं हो, उसी प्यार से दूर होने के लिए आपको मजबूर किया गया है, उसी प्यार से जो है आपको कोसों दूर चलकर जाना पड़ चुका है यहाँ पर, है ना।
आपको पता नहीं कि आपकी ये मंजिल कब ख़त्म होगी, आपका ये इंतज़ार कब ख़त्म होगा, है ना। आप बहुत ज़्यादा दर्द में, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में यहाँ पर नज़र आ रहे हो गाइस, क्योंकि ये चीज़ आज आपके पास नहीं है। और मैंने आपसे कहा था कि इस सेपरेशन के बारे में मैं आपको बताऊंगी, तो यहाँ पर जो चुभन है ना गाइस, यहाँ पर जो दर्द है, यहाँ पर जो आग लगी हुई है, आपके मन में आग ही लगी हुई है गाइस, है ना। आपको बिल्कुल ऐसा लग रहा है ना, बेचैनी सी महसूस होती है आपको, आपको किसी चीज़ में भी ना हैप्पीनेस नहीं दिखाई देती, खुशियाँ आपको नहीं मिल पा रही है। हर वक्त जो है आपको ऐसा लगता है कि आपको एक ऐसे कमरे में बंद करके ताला लगा दिया गया है। देखिए दोनों कार्ड्स बिल्कुल आपके डार्क एनर्जी को दिखाता है कि किस तरीके से आपको अकेले अकेलापन का शिकार होना पड़ा है, है ना। आपको ऐसा लगता है कि आपको कहीं पर बंद कर दिया गया है और आपको किसी चीज़ की आज़ादी नहीं है, आप खुलकर हंस नहीं पा रहे हो, आप खुलकर अपनी ज़िंदगी नहीं जी पा रहे हो, क्योंकि आपको आगे बढ़ने का रास्ता नज़र ही नहीं रहा, आपको आगे बढ़ने दिया ही नहीं जा रहा है ना। तो चुभन बहुत ज़्यादा है, कांटे बहुत ज़्यादा है, दर्द बहुत ज़्यादा है, सफोकेशन है, यानी कि दम का घुटना, है ना। सप्रेशन का मतलब कि किसी को दबाना, आपको बहुत ज़्यादा दबाया गया है गाइज, ठीक है, बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ दी गई है। और इस सब, इस सप्रेशन का, इस दबाव का, इस जलन का जो मेन जो हिस्सा मुझे नजर आता है कि क्यों आज आप इस कंडीशन में हो, तो उसके पीछे की मेन वजह है यहाँ पर गाइस एट ऑफ कप्स का ये कार्ड जो बता रहा है कि ये चुभन, ये जलन, ये दर्द, ये मायूसी, ये तन्हाई, ये अकेलापन किसी के चले जाने की वजह से ही हुआ है। क्या मैं सही हूँ गाइस? कमेंट करके बताना, ठीक है। तो ये है सप्रेशन की वो एनर्जी। आप में से कई लोग यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि कार्मिक कनेक्शन में भी हो सकते हो, क्योंकि यहाँ पर देखिए ट्रांसफॉर्मेशन का और वर्ल्ड का कार्ड आया है। ये दोनों ही अगर कार्मिक में नहीं भी हो तो भी चक्र, चक्र है आप दोनों के बीच में, कर्मा है आप दोनों के बीच में, आप और आपके पार्टनर के बीच में, ठीक है, जिसके वजह से जो है अभी सेपरेशन यहाँ पर चल रही है। एक इंसान को जाना पड़ा और दूसरा इंसान इंतजार करता रह गया, ठीक है। तो ये सारा खेल चक्र का भी हो सकता है या कार्मिक कनेक्शन का भी हो सकता है। बहरहाल मैं आपको बता दूं गाइस कि इस रिश्ते ने या फिर आपका जो ये ज़िंदगी का जो सफ़र चल रहा है ना, इस, इस, इस चीज़ ने आपको बहुत ज़्यादा मजबूत भी बनाया है गाइज। आप में बहुत ज़्यादा बदलाव भी आया है। अगर मैं बॉटम ऑफ द डेक के कार्ड को मैं बयां करूं तो स्ट्रेंथ का कार्ड नज़र आता है, यानी कि अभी भी आप हिम्मत में हो गाइज, अभी भी आप इंतज़ार में हो, अभी भी आपने ना अपने आप को टूटने नहीं दिया है, बिखरने नहीं दिया है, कहीं ना कहीं उम्मीद यहाँ पर है। तो इस धोखे ने, इस दर्द ने और इस प्यार के चले जाने ने आपको कहीं ना कहीं मजबूत भी बना दिया है, आपको कुछ ना कुछ सीखने का मौका भी मिला है, एक्सपीरियंस भी आपको बहुत सारा हो चुका है गाइस। तो मुझे लगता है कि अब आपको डर नहीं लगता है ना, अब आपको डर नहीं लगता कि क्योंकि इतना सारा चीज़ तो आप सह चुके हो, हर रोज़ तो आप जो है हर पल जी जी के या मर मर के जी रहे हो, ऐसी आपकी सिचुएशन है। तो आप बहुत मजबूत हो गए हो, स्ट्रांग आप हो गए हो गाइस, ठीक है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड यहाँ पर आया है।
और ये एनर्जी ये बता रही है कि कितना ज़्यादा सदमा आपको लगा हुआ है किसी के चले जाने का, है ना। आपको लग रहा है कि काश वो प्यार पहले जैसा हो जाता, काश जिस तरीके से प्यार को तोड़ कर, है ना, फीलिंग्स को छोड़कर जो इंसान मेरी लाइफ से चला गया है, काश काश वो उसी तरीके से रिटर्न चला आता, है ना। आपको लगता है कि ये तो और दूर हो गया है मुझसे, इनको तो अब मेरी भावनाओं की कदर नहीं है, मेरा प्यार ये इंसान भूल चुका है, ये इंसान फीलिंग्स से जो है बिल्कुल इस इंसान के मन में मेरे लिए फीलिंग्स ख़त्म हो चुकी है, इमोशनली ये इंसान डिटैच हो गया है। तो आपके मन में सिर्फ और सिर्फ यही भावनाएं नजर आती है गाइस कि काश ये ताला खुलता और मैं जाकर उनको बता पाती या बता पाता कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, मैं तुम्हारा अभी भी इंतज़ार कर रहा हूँ या फिर कर रही हूँ, है ना। पर आपको वो रास्ते समझ ही नहीं आ रहे गाइस और आप अकेले में घुट घुट कर जीने को मजबूर हो रहे हो। जैसा कि यहाँ पर फिफ्थ चक्रा थ्रॉट का कुछ प्रॉब्लम है, मैंने आपसे कहा ना कि आप बयान नहीं कर पा रहे हो कि आप कितना दर्द में हो, आप कितनी तकलीफ में हो, आप कितनी बेचैनी में हो गाइस। मन कितना होता है आपको बताने का कि काश ये इंसान आ जाए और सुने मेरी बातों को, है ना। पर आप बताएंगे तो किससे बताएंगे, क्योंकि आपका खुद का यहाँ पर जो है ब्लॉकेजेस चल रहा है, आप फीलिंग्स एक्सप्रेस करने के कंडीशन में नहीं हो, <clears throat> आप अपनी भावनाएं भावनाओं को बता नहीं पा रहे हो, क्योंकि बताओगे तो बताओगे किसको गाइस, क्योंकि सुनने वाला भी तो कोई होना चाहिए ना। तो ये सारा जो दर्द है, मायूसी है गाइस, चल रहा है आपकी ज़िंदगी में। टावर का जो कार्ड यहाँ पर आया है गाइज, ये टावर बहुत सारी चीज़ों को बयां कर रहा है। आपके आपके रिश्ते की ना आ, एक ऐसी दुर्गति यहाँ पर हो गई है। अब मैं क्या कहूँगा, इस टावर एक दुर्गति ही होता है, टावर एक भूकंप ही होता है। रिश्ते में जब टावर आता है गाइस, इसका मतलब होता है कि सब कुछ जो है ख़त्म हो गया, सब कुछ जो है बिखर गया, सब कुछ टूट गया, भरोसा टूट गया, प्यार टूट गया, रिस्पेक्ट टूट गई। एक इंसान जो कल तक मेरी जान था वो आज जो है अनजान जैसा हो गया है, यानी कि सारी चीज़ें बिखर गई है गाइस आपके ज़िंदगी में ना, ऐसा लग रहा है। तो जितनी भी एनर्जीज यहाँ पर निकल कर आई है वो सारे के सारे RILATIONSHIP को देख को ही जो है बयां कर रही है। और मैं आपको एक बात और बता दूं गाइज, <coughs> स्ट्रैटेजी का जो यहाँ पर कार्ड आया है ये एक तरीके का ऐसा, इसका दो मीनिंग है। आ, इसके बारे में मैं पहले एक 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 चीज़ के बारे में मैं आपको बता दूं। स्ट्रैटेजी को देखकर ये लग रहा है गाइस कि आपके और आपके इस रिश्ते में ना बहुत सारे गेम्स खेले गए हैं, ठीक है, बहुत सारे यहाँ पर डर्टी गेम्स, बहुत गंदे खेल जो है खेले गए हैं, बहुत सारे प्लानिंग्स यहाँ पर करके ना हो सकता है कि आपको अपने प्यार से जुदा होने पर यहाँ पर मजबूर किया गया है। तो ठीक है, प्लानिंग्स यहाँ पर हुई है, डर्टी गेम्स प्ले किया गया है, पॉलिटिक्स आपके RILATIONSHIP में ऑलरेडी हो चुकी है, तो स्ट्रैटेजी बनाकर भी आप में से कई लोगों को अलग किया गया है, ठीक है। ये पहली बात यहाँ पर ये नजर आई है। अब इसका दूसरा पार्ट क्या है वो मैं आपको कुछ देर बाद बताऊंगी गाइज। अब यहाँ पर देखिए फोर ऑफ कप्स का भी कार्ड आया है। ये कार्ड बता रहा है गाइस कि ऐसा नहीं है कि आपको RILATIONSHIP में ऑफर्स नहीं आ रहे हैं या फिर कैरियर के ऑफर्स नहीं आ रहे हैं या फिर फ्रेंडशिप के ऑफर्स नहीं आ रहे हैं, ऑफर्स हो सकता है कि आपके लाइफ में आ रहे हैं गाइज, ठीक है, कहीं से मैरिज का ही ऑफर आ गया, ये भी हो सकता है, पर मुझे नहीं लगता कि आप उन रिश्तों में या उन ऑफर्स में या उन अपॉर्चुनिटीज़ में आप खुश हो या फिर आप खुश हो सकते हो। आपको वो चाहिए जिसे आप पाना चाहते हो। आपने ना अपना एक आपने अपने मन में एक गांठ सी बांध ली है कि ये अगर मुझे मिला तो ठीक, अगर ये मुझे नहीं मिला तो मेरी लाइफ ऐसे ही ठीक है। तो आपने ना अपने मन को बिल्कुल बोल्ड बना रखा है, अपने आपने स्ट्रांग बना रखा है गाइज। आप किसी के लिए भी ना, आप किसी के लिए भी इतना फ्री नहीं हो कि आप कोई भी छोटे मोटे ऑफर्स को एक्सेप्ट कर लो, किसी के साथ भी दिल लगा लो, किसी के साथ भी रिश्ते में चले जाओ। तो आप इतने कच्चे इंसान नहीं हो गाइज, ठीक है। आपने सच्चे दिल से प्यार किया है और आपको सच्चा वही प्यार आपको चाहिए। जब तक वो प्यार आपको नहीं मिलता आप किसी में भी इंटरेस्टेड नहीं हो, ऐसा नज़र आता है गाइज। तो ये है आपकी वो एनर्जीज गाइज, जहाँ पर मुझे बहुत तकलीफ हुई ये देखकर। सबसे ज़्यादा तो इस आउटसाइडर के कार्ड को ही देख रही हूँ मैं, जहाँ पर एक ऐसा ऐसा इंसान खड़ा हुआ नज़र आ रहा है, एक बच्चा नज़र आ रहा है जिसके दिल को ठेस <clears throat> ठेस पहुंचाई गई है, जिसको दर्द दिया गया है, जो उस चीज़ को पाना चाहता है पर उसे रुकावटें यहाँ पर खड़ी कर दी गई है कि तुम नहीं आ सकते मेरे पास, तुम्हें कोई हक नहीं है मेरे पास आने का, तुम वहीं रहो, वहीं से खड़े होकर मुझे देखो। तो आपको ना रोक दिया गया है, है ना, आपको रोक दिया गया है कि चाहत होते हुए भी आप जाकर उनको गले नहीं लगा सकते, आप उनको बता नहीं सकते, आपके आपके आवाज़ को आपके अंदर ही दबा कर रख दिया गया है गाइस। यहाँ पर फिफ्थ चक्र के कार्ड का मतलब ही यहाँ पर यही नजर आता है, ठीक है। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि ईश्वर आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं गाइस कि <clears throat> आने वाला वक्त जो है, ठीक है, यहाँ पर एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट आने वाला है आपकी ज़िंदगी में, बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है गाइस आपकी ज़िंदगी में, जो जो आप नहीं सोच सकते, जिसकी आपने अभी कल्पना नहीं की है। आपको लग रहा है कि आपकी किस्मत में सिर्फ दर्द है, आपकी किस्मत में सिर्फ धोखा है, आपकी लाइफ में तो ना ही यारी दोस्ती है, ना ही परिवार का सुख है, ना ही प्यार का सुख है, आपकी ज़िंदगी बिल्कुल बर्बाद सी हो गई है। आपको बस यही नज़र आ रहा है, ये सही भी है क्योंकि आपको ये मिल रहा है तभी आपको खाली ये नज़र आता है। पर आपको ये सोचना है गाइस कि आने वाले चीज़ों में बहुत सारी चीज़ें बदलने वाली है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वर्ल्ड का कार्ड आ गया। वर्ल्ड के कार्ड ने क्या बताया कि आपका ये जो साइकिल चल रहा है अब ये ऐसा रहने वाला नहीं है, ठीक है। ये जो बंद दरवाज़ा है गाइस, इसके ताले को खोला जाएगा और आप जो है उस पार जा पाओगे, ठीक है। तो इस ताले को खोलने की चाबी जो है ऊपर वाले के पास है गाइज। साइकिल यहाँ पर चलने की वजह से ही गाइज आज अभी आपको यहाँ पर रुक कर देखने को मजबूर किया गया है, पर ऐसा नहीं होगा गाइज। आप बहुत जल्दी अपने आप को बदल रहे हो। ट्रांसफॉर्मेशन, चेंजेस, बदलाव आप में और आपके RILATIONSHIP में यहाँ पर होती हुई नजर आई है। ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड ये भी दिखा रहा है कि जो चीज़ें आपने गुमा दी है टावर आने के बाद, जो चीज़ आपने खो दी है टावर आने के बाद, वो सारी चीज़ें जो है गाइज इसका फिर से जो है निर्माण होगा। निर्माण यानी कि कंस्ट्रक्शन होगा, बनेगा। ये जो ये जो आप दोनों के रिश्ते में जो दरार आई है ना गाइज, जो टूटा है, गिरा है, बिखरा है, वहाँ पर फिर से जो है एक नया रीबर्थ होगा, आप दोनों ही मिलकर जो है इस रिश्ते को बनाओगे। और वर्ल्ड के कार्ड ने बता ही दिया है कि आप दोनों का एक होना तय है। आप दोनों को एक साइकिल में जिस तरीके से जुदाई को आप दोनों ने फेस किया है, उसी तरीके से गाइज यही साइकिल जो है आप दोनों को फिर से एक चक्रा में लेकर आएगी और बदलाव के साथ लेकर आएगी। गाइज यहाँ पर हमें चैरिट का दो स्ट्रॉन्ग कार्ड मिला है, ठीक है, दो स्ट्रॉन्ग कार्ड मिला है जो बता रहा है कि बहुत बड़े बड़े फैसले, जी हाँ, एक्शन तो आपको मिलना ही है, एक्शन तो इस RILATIONSHIP में आपको मिलना ही है। जिस तरीके से आपको अभी एकदम स्टक कर दिया है ना, ट्रैप्ड कर दिया है ना कि आप ना आगे बढ़ पा रहे हो ज़िंदगी में, ना रु-, पीछे बढ़ पा रहे हो, है ना, बस रुके हुए हो, जहाँ है जहाँ हो वहीं पर आपको छोड़ा गया है। पर यहाँ पर बहुत बड़ा मूवमेंट नज़र आया है, चैरिट का एक्शन नज़र आया है, बोल्ड डिसीजंस यहाँ पर लेते हुए नजर आए हो, सक्सेसफुल आप होते हुए नजर आए हो, चाहे वो RILATIONSHIP में सक्सेस हो, चाहे वो किसी भी चीज़ में जहाँ पर आप सक्सेस पाना चाहते हो, आपको सक्सेस मिलना गारंटी है गाइज। जो लोग अभी तक आपके दोस्ती को नहीं पहचाने, जो लोग अभी तक आपके प्यार को नहीं समझ पाए गाइज, वही लोग जो है आपके तरफ आएंगे, वही लोग आपका सम्मान करेंगे, वही आपके ऑफर्स को स-, यहाँ पर एक्सेप्ट करेंगे गाइज। आपके सामने लोगों को झुकना ही पड़ेगा, यानी कि इतना पावरफुल पोजीशन जो है आपको दिया जाएगा, ठीक है। तो चैरिट का एक्शन आपको मिलने वाला है और सबसे बड़ा तो एक्शन तो यहाँ पर ऊपर वाले ने ही खेलना है गाइस। सारी चीज़ें उलट पुलट कर दे, कर देंगे वो, सारी चीज़ें जो अभी आपके खिलाफ चल रही है ना गाइस, वो सारे आपके, आपके फेवर में होने वाली है, क्योंकि बॉटम ऑफ द डेक में मैजिशियन का कार्ड आया है। एक तो आप हिम्मत नहीं हारने वाले इंसान हो, ऊपर से मैजिशियन का पावर आपके पास है। अगर आप अपनी औकात पर आ जाओ ना, <laughs> ये वर्ड शायद आपको सुनने में बुरा लगे पर ये हकीकत है, अगर आप अपने औकात में आ जाओ ना गाइज, तो अच्छे अच्छे लोगों को उनकी औकात आप दिखा सकते हो, ठीक है। ये है आपका पावर। पर यहाँ पर ये हुआ ये है कि आप ना अपने इस दिल के हाथों मजबूर हो, है ना। आप चाहो तो लोगों को दिखा सकते हो कि आप क्या कर सकते हो, आप आगे बढ़कर दिखा सकते हो, आप किसी और के साथ रिश्ते में जाकर, इनसे अच्छे इंसान के साथ रिश्ते में जाकर आप अपने पावर दिखा सकते हो, आप कैरियर में आगे बढ़कर, है ना, लोगों को उनकी औकात दिखा सकते हो, लोगों को उन, आपके सामने झुकने पर मजबूर कर सकते हो। पर आप वैसे इंसान हो नहीं गाइज, आपने अपने पावर्स का गलत इस्तेमाल नहीं किया है। मैजिशियन हमेशा चारों एलिमेंट को कंट्रोल करने का पावर होता है, जो आपकी एनर्जी है यहाँ पर आज गाइज, है ना। यानी कि आप में वो सारी शक्तियां हैं पर आप उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे, क्योंकि अंदर वो दिल है, वो प्यारा सा दिल है जो इंतज़ार में है और आप किसी का बुरा नहीं चाहते, इसलिए आप किसी का बुरा कर भी नहीं रहे हो गाइज, ठीक है। तो यहाँ पर <clears throat> आज के रीडिंग का ईश्वर ने आपसे सिर्फ और सिर्फ एक ही संदेश देना है। वो सिर्फ आपसे यही कह रहे हैं कि जिन लोगों ने आपके साथ गलत किया है, प्लानिंग्स बनाकर आप दोनों को आपको अपने प्यार से अलग होने पर मजबूर किया है, डर्टी गेम्स खेले हैं गाइज, यहाँ पर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारा का सारा पासा यहाँ पर पलटने वाला है, जो ऊपर वाला ही पलटेगा। ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर आया है, वर्ल्ड का कार्ड आया है यहाँ पर, और स्ट्रैटेजी यहाँ पर आई है, यानी कि ऊपर वाले की ही मर्जी और ऊपर वाले का ही प्लानिंग्स यहाँ पर होने वाला है। मैजिशियन ने बता दिया है कि अनएक्सपेक्टेड वे में आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी।
जब सोचा, सोचना छोड़ दिया, जब बोलना छोड़ दिया, जब मांगना छोड़ दिया, एक्सपेक्ट करना छोड़ दिया ना गाइस, तब जाकर अनएक्सपेक्टेड चीज़ें, मैजिक होता है, जादू होता है। और इसमें जो है एंजल्स आपका सपोर्ट करेंगे, ईश्वर आपका सपोर्ट करेंगे, क्योंकि आपके ऊपर देखिए गाइस इसके नीचे भी वर्ल्ड का कार्ड फिर से नजर आया है। बहुत बड़ा आपका या तो यहाँ पर कर्मा क्लींस हो रहा है गाइज, कार्मिक कनेक्शन, या फिर आप साइकिल से तो आप डेफिनेटली गुजर ही रहे हो, क्योंकि डबल डबल कार्ड यहाँ पर दिख रहा है मुझे। तो आपको ये ध्यान देना है कि आप एक अच्छे इंसान हो, आप एक सच्चे इंसान हो जिसने कभी अपने पावर्स का गलत इस्तेमाल नहीं किया है। तो आप जैसे लोगों पर ही एंजल का सपोर्ट होता है गाइज, और एंजल्स आपका सपोर्ट करने के लिए तैयार है। सारी चीज़ें बदल दी जाएगी और आपकी ज़िंदगी में गाइज वो बड़े बड़े कमिटमेंट एक्शंस जो है आपको दिए जाएंगे गाइज, ठीक है। तो बिल्कुल भी आप वरी मत कीजिए कि लोगों ने आपके साथ बुरा किया। थोड़ा सा अपने स्ट्रैटेजी को भी बदलिए। यहाँ पर स्ट्रैटेजी जो आपकी एनर्जी निकल कर आई है ना, साफ मतलब यही है गाइस कि अपने को भी थोड़ा सा बदलो। लोग आपके साथ गेम खेलते हैं और आप जो है अच्छाई की मूरत, सच्चाई की मूरत बनकर रहते हो, है ना। तो थोड़ा सा अपने आप को भी प्लान, अपने आप को भी थोड़ा सा उनके नज़रिए से देखना स्टार्ट करो, है ना, कि लोग कौन, आपको गलत करने की ज़रूरत नहीं है, पर आप अपने आप को, आपको जो है सिक्योर करने की ज़रूरत है कि लोग जो है आपका फ़ायदा ना उठाए, लोग आपको दर्द देकर ना चले जाए, लोग आपकी अच्छाई का जो है फ़ायदा ना उठाए। तो अपने लाइफ में भी कुछ प्लानिंग्स आपको बनाने की ज़रूरत है, दोस्त को चुनते हुए या रिश्तों को चुनते हुए, है ना, लोगों के साथ डील करते हुए भी आपको प्लान थोड़ा सा करने की ज़रूरत है। हमेशा सच्चा और अच्छा हद से ज़्यादा होना ये आपके लिए बेनिफिट नहीं होगा, ठीक है। तो थोड़े से प्लानिंग्स आपको करना है कि कौन मेरे लिए अच्छा है, कौन मेरा अच्छा सोचता है, कौन मेरे लिए बुरा है। उनका बुरा मत करो, पर अपने आप को उनसे बचाओ गाइस, ठीक है। आपको डिफेंड करना है, स्ट्रैटेजीज आपको बनानी है गाइस, चाहे वो किसी भी RELATIONSHIP में हो या किसी भी किसी भी रास्ते पर आप चल रहे हो। Planning is must, must, strategy is must, ठीक है। तो जो भी होना है यहाँ पर अनएक्सपेक्टेड वे में होना है, और ये मैं आपको बता दूं गाइस कि सही समय पर ही होगा, ठीक है। आपके ये जो बंद किस्मत का जो दरवाज़ा है, इसका जो ताला का जो चाबी है गाइस, वो उस वक्त खुलेगा, है ना, जब ऊपर वाले का डिवाइन टाइमिंग आपके लिए आया होगा। आपकी ज़िंदगी टोटली पूरी तरीके से बदल कर रख दी जाएगी और अनएक्सपेक्टेड वे में बदली जाएगी गाइस। तब तक आपको हिम्मत नहीं हारना है गाइस, ठीक है। तब तक आपको हिम्मत नहीं हारना है, अपने इसी पोजीशन पर रहो, ठीक है। हिम्मत बनाए रखो, होप बनाए रखो, ऊपर वाले पर भरोसा करना मत छोड़ो गाइस, ठीक है। और फ्यूचर में जो है गाइस देख लेना, वही लोग आपको सलाम करेंगे जिन्होंने आज आपको बिल्कुल अपने से अलग कर दिया है, आपको आउटसाइडर बनाकर रख दिया है, जैसे कि आपकी ज़िंदगी का कोई वजूद ही नहीं है, आप लेफ्ट ओवर जैसा अपने आप को महसूस करते हैं। जैसे खाना खाकर बचा हुआ खाना हम फेंक देते हैं ना गाइज, आपको भी शायद कुछ लोगों ने ऐसा ही किया है कि आप, आपकी जैसे कि कोई कीमत नहीं है, आपकी जैसे कोई वैल्यू नहीं है, है ना। तो आप बिल्कुल दुखी नहीं होना है, आपके साथ ईश्वर है, आपके साथ ईश्वर के पावर्स है जो सारी चीज़ें बदलने वाली है, ठीक है, और पॉजिटिव वे में सारी चीज़ें बदलेंगी। तो इस भरोसे पर आपको खुश रहने की ज़रूरत है गाइस। लोग आपको दर्द देते हैं, उन दर्द से बिल्कुल भी मायूस मत होना है गाइस, ठीक है। ईश्वर आपके साथ है और मैं भी आप सभी के साथ हूँ, है कि नहीं गाइस। तो फिर काहे का गम, काहे का दर्द, काहे का ये चुभन, काहे का ये दर्द गाइस, ठीक है। निकालो अपने आप को इस मायूसी से। तो चलिए अब देखते हैं कि <clears throat> आपके लिए संदेश क्या है। <clears throat> SAI BABA की तरफ से देखते हैं गाइस। तो मैसेजेस मैं यहाँ से निकालूंगी। सर्विंग द नीडी, तो आपको जो है जो ग-, गरीब दुखी लोग होते हैं उनकी मदद करने के लिए कहा है, है ना। तो अपना माइंड इस तरीके से डाइवर्ट करो, ठीक है गाइस। जिनको आपकी ज़रूरत नहीं है उनके पास मत जाओ, जिनको आपकी ज़रूरत है, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है, आपके प्यार की ज़रूरत है, गरीबों को आपकी ज़रूरत है, है ना। छोटा मोटा ही सही गाइस, कुछ ना कुछ, अ, जो है हेल्प, अ, गरीब लोगों को या जानवरों को आपको करना है। Serving the needy, serve and charity are the seva and charity are the surest way to achieve soul growth. तो इससे जो है आपके खुद के मन में ना एक, एक ऐसा ग्रोथ होगा, एक हैप्पीनेस आपको मिलेगी, आपको ना सुख का अनुभव होगा गाइस जब आप दूसरों की मदद करते हो। तो ये आपको करना है अगर आप कर सके तो। Balance in energy will curb oscillations, do breathing exercise. तो ये मैसेज उन लोगों के लिए है जिन्हें, जैसे कि आपके यहाँ पर एनर्जी में निकल कर भी आया है कि कम्युनिकेशन करने में प्रॉब्लम्स हो रही है, फीलिंग्स बता नहीं पा रहे हो, तो ये ब्लॉकेज भी आपका बहुत जल्दी खुलने वाला है गाइज। आप खुलकर जो है दिल की बातें कह पाओगे, है ना, जो भी मन में है वो बह-, कह पाओगे। और यहाँ पर ये कहा गया है कि, अ, हो सकता है कि कुछ लोगों को सांस लेने में प्रॉब्लम है, क्योंकि यहाँ पर भी घुटन का कार्ड आया था, है ना, कि आप, आप जो है खुलकर सांस नहीं ले पा रहे हो, दम घुटता है आपका। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम्स है तो आपको थोड़ा एक्सरसाइज करना चाहिए, आपको थोड़ा मेडिटेशन करना चाहिए, है ना। ऊपर वाले ने आपसे यही गाइडेंस आपको दी है गाइज, इन्हें फॉलो करो और सही वक्त का इंतज़ार करो, ठीक है। वक्त ही यहाँ पर आज आपकी रीडिंग में नज़र आया है कि वक्त से पहले, समय से पहले कुछ नहीं मिलता, और जब समय आएगा तो उसे फिर मिलने से कोई रोक नहीं सकता गाइस, ठीक है। तो अपने पावर्स को पहचानो। आपकी तो डबल पावर यहाँ पर लियो की एनर्जी, स्ट्रेंथ का कार्ड, यानी कि बहुत हिम्मत वाले हो आप, आपने हिम्मत नहीं खोई है, plus magician, double powerful energy आपकी निकल कर आई है। तो अपने इन क्वालिटीज़ को पहचानो गाइस, ठीक है। किसी को, किसी को भी जो है आपका, आ, आपका बुरा करने भी मत दो और किसी का बुरा भी आप मत करो, ठीक है। तो इतना कहते हुए गाइस अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।